Hello everyone, welcome to the future civil. इस चैनल पे हम आपको civil engg से रिलेटेड सारे सब्जेक्ट की थ्योरी क्लास कराते हैं और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी कराते हैं। तो अगर आपको ये हमारी क्लास अच्छी लग रही है तो प्लीज़ आप subscribe करिए। तो अब हम अपनी सर्वे की 15 क्लास स्टार्ट करने जा रहे हैं। इससे पहले हमने 14 क्लास कर ली है, ठीक है। तो अगर आपने पिछली वीडियो नहीं देखी तो आप पिछली क्लास देखिए अच्छे से, फिर उसके बाद आगे कंटिन्यू करिए, ठीक है। तो हमने पिछली वीडियो में अपना राइज एंड फॉल मेथड देखा था और हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट मेथड हमने ये सब देख लिया था। तो अब हम कुछ टॉपिक के ऊपर बात करते हैं। तो उसमें हम पहला देखते हैं जियोडेटिक levelling वर्क। ये जियोडेटिक हम कब यूज़ करते हैं? जब हमारा एरिया क्या होता है, लार्ज होता है, ठीक है। तो इसमें हम देख लेते हैं, इसमें कुछ हमारी लाइनें होती है, जैसे हॉरिजॉन्टल लाइन हो गई, लेवल लाइन हो गई, ठीक है, या डेंसर लाइन हो गई। तो ये सारी लाइन हम इसमें डिस्कस करेंगे कि क्या-क्या होती हैं, ठीक है। तो हम देख लेते हैं पहले, ये देखो ये हमारा इंस्ट्रूमेंट है, ठीक है। तो हम पहले हॉरिजॉन्टल लाइन देख लेते हैं। हॉरिजॉन्टल लाइन हमारी होती है जब मान लो इंस्ट्रूमेंट का तुमने क्या है, बबल है तुम्हारा, एक तुम्हारा बबल होता है वो क्या है, सेंटर पे है, ठीक है। ये एकदम सेंटर पे है। जब ये सेंटर पे होता है तो हमारा इंस्ट्रूमेंट क्या होता है, एकदम हॉरिजॉन्टली लेवल होता है, ठीक है। ये जो इसकी लाइन आएगी वो क्या होगी, परफेक्टली हॉरिजॉन्टल, ठीक है। तो हम हॉरिजॉन्टल में देख लेते हैं इसकी थ्योरी थोड़ा। Line setup by an instrument keeping the bubble at centre is called the horizontal line. This line is always tangent to the earth surface, ठीक है। तो ये मान लो ये आपकी अर्थ सरफेस है, तो ये क्या होगी, इसके टेंजेंट ही रहती है, ठीक है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं लेवल लाइन देख लेते हैं क्या होती है। It is an imaginary line consider parallel to mean sea level, ठीक है। तो ये देख लेते हैं हम, देखो ये हमारा मीन सी लेवल है और मीन सी लेवल क्या है वो हमने पिछली वीडियो में डिस्कस हम कर चुके हैं। तो जो लाइन ये इमेजिनरी लाइन होती है आपकी, वो क्या होती है आपकी, पैरेलल होती है किसके, मीन सी लेवल के, ये पैरेलल होती है, ठीक है। तो ये वाली लाइन मेरी कौन सी होती है, लेवल लाइन। नेक्स्ट हम देख लेते हैं क्या होता है हमारा, जो हमारी रीडिंग होती है, ठीक है, हमें लेनी किसके अलोंग चाहिए, ये जो हमारी लेवल लाइन है। बट हम क्या करते हैं कभी-कभी कि हॉरिजॉन्टल लाइन के पे हमारी हम क्या लेते हैं, अपनी रीडिंग लेते हैं, ठीक है। और लेनी हमें किस किस पे चाहिए, लेवल लाइन पे, ठीक है।
तो ये देख लेते हैं हम, ये हमारा मान लो स्टाफ है, ठीक है, लेनी हमें कहाँ पर थी, इस वन पॉइंट पे, पर क्या होता है मान लो आपने इस पे ले ली, ठीक है, हॉरिजॉन्टल लाइन पे, तो ये जो आपका ये डिफरेंस आया, ठीक है, इसी को क्या मैं बोलता हूँ, correction due to earth curvature, जिसको मैं सी सी से डिनोट करता हूँ, ठीक है। तो आई होप आप ये समझ गए होंगे। अब हम इसकी थोड़ी थ्योरी देख लेते हैं, देख लेते हैं इसमें correction due to earth curvature, जिसको मैं सी सी से डिनोट करता हूँ। Staff reading should be taken corresponding to level line, but it is found corresponding to the horizontal line, ठीक है। लेनी हमें किस पे चाहिए, लेवल लाइन पे, ठीक है, पर हम क्या करते हैं कभी-कभी हॉरिजॉन्टल लाइन पे ले लेते हैं। तो फिर वहीं हम देख लेते हैं, नेक्स्ट पॉइंट देख लेते हैं। Difference between level line and horizontal line at any staff position is called correction due to earth curvature, ठीक है। इसी को जो ये डिफरेंस आपका आ रहा है, इसी को मैं क्या बोलता हूँ, सी सी या तो correction due to earth curvature. अब देख लेते हैं हम ये सी सी कैसे निकालते हैं। तो ये हम डेरिवेशन देख लेते हैं इसकी, ठीक है, इसकी डेरिवेशन देखते हैं हम। ये मान लो ये आपकी लाइन है हॉरिजॉन्टल लाइन, ठीक है, ये आपकी कौन सी लाइन है, ये वाली लाइन, देखो ये वाली लाइन है आपकी, ठीक है, यानी ए बी। ये लाइन कौन सी है आपकी, ए बी। फिर नेक्स्ट देख लेते हैं हम, फिर जो ये वाली लाइन है बी से लेकर आपकी ये, ये कहाँ तक है, सेंटर ऑफ अर्थ, ठीक है, ये अर्थ के सेंटर तक हमने एक्सटेंड करी हुई है। मान लो ये आपकी जो लाइन है इसे मैंने ऐसे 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 करके सेंटर ऑफ अर्थ पे एक्सटेंड करी है, ठीक है। और देख लेते हैं ये वाली लाइन मेरी कौन सी है, लेवल लाइन। इसमें देख लेते हैं हम, मान लो ये वाली है आपकी, ठीक है, लेवल लाइन, और फिर वहीं ए से ये वाली लाइन होगी आपकी, ठीक है, ये वाली लाइन है आपकी। तो लाइन आप समझ गए सारी। तो ये मेरी क्या है, रेडियस, इसको मैं आर लिख सकता हूँ। ये भी मेरा क्या होगा, रेडियस होगा, ठीक है। और ये मेरा क्या है, बी से लेकर यहाँ तक सी सी, ठीक है, सी सी मेरा क्या है, correction due to earth curvature, ठीक है। तो हमने डायग्राम समझ लिया। अब देख लेते हैं from triangle O A B, मतलब ओ ए बी, ठीक है, इसमें हम देख लेते हैं, इसमें हम क्या लगाएंगे, पाइथागोरस थ्योरम लगाएंगे। तो ओ बी का स्क्वायर मतलब आपका ये देखो ओ बी का स्क्वायर, ये आपका हाइपोटेनियस है, इक्वल टू ओ ए का स्क्वायर, यानी ये ओ ए का स्क्वायर और ए बी का स्क्वायर, इनको हम ऐड करेंगे, ठीक है। फिर मैं ओ बी को मैं क्या लिख, क्या लिख सकता हूँ, ओ बी को मैं लिख सकता हूँ आर प्लस सी सी का स्क्वायर, ये मैं लिख सकता हूँ, है ना। तो यही मैंने लिख रखा है आर प्लस सी सी का स्क्वायर। तो जब मैं इसे खोलूँगा तो ये क्या हो जाएगा, R square plus C square plus two R C C, ठीक है। तो यहाँ तक तो किसी को डाउट नहीं होना चाहिए। और ओ ए को मैं क्या लिख सकता हूँ, आर लिख सकता हूँ मैं, ठीक है। तो आर लिख सकता हूँ, तो ये आर का स्क्वायर प्लस डी का स्क्वायर। ए बी को मैं क्या लिख सकता हूँ, ए बी को मैं लिख सकता हूँ डी, ठीक है। फिर देखो क्या सी सी आप कॉमन ले लोगे, ये सी सी का स्क्वायर है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा two R plus C C, ठीक है। और ये आर से आर कैंसिल हो जाएगा आपका, तो क्या हो जाएगा इक्वल टू डी स्क्वायर। अब देखो अगर मैं सी सी को कंपेयर करूँगा, ये वाला डिस्टेंस जो आपका ये होगा, ठीक है, किससे, सेंटर टू आर से, ठीक है। आर क्या हो गया आपका रेडियस ऑफ अर्थ, ठीक है। तो ये डिस्टेंस आपका टू आर क्या होगा, much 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 greater than C C से, ठीक है। तो इसका मतलब मैं सी सी को इग्नोर कर सकता हूँ, ठीक है। तो देखो ये आप ऐसे कर सकते हो, यहाँ से देखना कि C C equal to D square by two R plus C C, ठीक है। तो अब मैं सी सी को इसको इग्नोर कर सकता हूँ, तो correction due to earth curvature मैं क्या लिख सकता हूँ, D square by two R, ठीक है। अब इसको हम फर्दर सॉल्व कर लेते हैं कि D square two into radius of earth मेरी कितनी होती है, six three seven zero kilometre, ठीक है। अब किलोमीटर को क्या मुझे मीटर में चेंज करना है, इसलिए मैंने थाउजेंड से इंटू कर लिया। तो अगर तुम इसे सॉल्व करोगे तो आंसर क्या आएगा आपका, zero point zero seven eight four nine D square, ठीक है। या तो इसको मैं राउंड फिगर में लिख सकता हूँ zero point zero seven eight five D square, ठीक है। और ये करेक्शन आपका क्या होता है, नेगेटिव होता है। क्यों होता है वो भी देख लेते हैं। देखो लेनी आपको कौन सी थी, ये लेवल लाइन ले लिया आपने, कौन सी, हॉरिजॉन्टल लाइन। तो मतलब क्या करोगे, हॉरिजॉन्टल में से ये डिक्रीज करोगे, माइनस करोगे ठीक है, इसे ऐसे समझ लो कि अगर यहाँ से यहाँ तक हॉरिजॉन्टल लाइन से यहाँ तक पहुँचना है तो क्या करोगे, माइनस ही तो करोगे ना, तो इसीलिए मैंने यहाँ पर इसे माइनस लिख रखा है। ठीक है, तो सी सी आपका किसमें आता है, मीटर में आता है, और डी डिस्टेंस आपका ये किसमें आएगा, किलोमीटर में। ठीक है, तब आप लगा सकते हो zero point zero seven eight five D square minus का। तो याद रखना ये correction due to earth curvature आपका क्या होता है, नेगेटिव होता है हमेशा। नेक्स्ट हम देख लेते हैं करेक्शन ड्यू टू refraction. ठीक है, refraction की वजह से भी आपका करेक्शन अप्लाई होता है, तो इसमें हम देख लेते हैं। Due to effect of refraction the line of sight is shifted in a downward direction that is toward the denser medium, hence this correction is positive. तो हम ये देख लेते हैं इसमें, ये देखो अगर जितना मैं अर्थ के सरफेस के पास रहूँगा तो मेरी एयर क्या होगी, डेंसर होगी। ठीक है, ये क्या होगी आपकी, मोर डेंसर होगी। अब जितना जितना जैसे जैसे मैं ऊपर जाऊँगा तो उसकी जो डेंसर है वो क्या होती रहेगी, क्या होती रहेगी, कम। अगर मैं इन तीन लेयर की मैं अपनी बात करूँ तो मेरी डी वन सबसे ज़्यादा डेंसर है, फिर उससे कम डी टू, फिर उससे कम डी थ्री। ठीक है, तो जो आपका, जो आपकी डेंसर लाइन है वो कहाँ शिफ्टेड होगी, टुवर्ड डेंसर मीडियम। ठीक है, जहाँ पर आपका एयर क्या है, मोर डेंस है, उसी की तरफ यहाँ पर शिफ्ट होगी। ठीक है, मान लो आपको ये आपका क्या है, इंस्ट्रूमेंट है, ये आपका स्टाफ आपने यहाँ रखा हुआ है। ठीक है, तो आपको लेनी कौन सी थी, हॉरिजॉन्टल, जो ये वाली लेनी थी आपको। मगर क्या हुआ कि refraction की वजह से आपने यहाँ पर थोड़ा सा इसमें एरर आ गया। ठीक है, यानी ये डेंसर की तरफ शिफ्ट हो गई, तो इस ला-, इस वाली लाइन को मैं क्या बोलूँगा, डेंसर लाइन। ठीक है, तो पर हमें कौन सी चाहिए थी, हॉरिजॉन्टल, ले ली हमने कौन सी, डेंसर वाली। तो इसी को करेक्शन को मैं बोलता हूँ करेक्शन ड्यू टू refraction, जिसे मैं सी आर से डिनोट करता हूँ। ठीक है, तो ये समझ आ गया होगा आपको। नेक्स्ट पॉइंट देख लेते हैं हम इसमें। The magnitude of this correction is approximately one by seven of magnitude of correction due to earth curvature. ठीक है, तो सी आर अगर मुझे निकालना है तो वो मैं कैसे निकालूंगा, one by seven of C C. ठीक है, ये आपका रिलेशन है। तो बस निकाल लो इसको। C R equal to one by seven of C C C C आपका क्या होता है? Zero point zero seven eight five D square. तो बस ये वैल्यू पुट करो, इसको निकाल लेना, ठीक है। तो आपका क्या हो जाएगा? C R C R plus का zero point zero one one two D square. D आपका किसमें लोगे हमेशा? किलोमीटर में। और सी आर क्या होगा? मीटर में। अब देखो, अब तुम्हारा मन में डाउट आ रहा होगा कि ये पॉजिटिव करेक्शन है, तो पॉजिटिव ये क्यों हुआ, ये भी देख लेते हैं। तो इसमें अपना क्या रखना, आप सिंपल बेसिक एक कंसेप्ट रखना कि अगर मुझे डेंसर लाइन है, यहाँ से मुझे ऊपर पहुँचना है, कहाँ पर? हॉरिजॉन्टल लाइन में, तो क्या करोगे? प्लस ही तो करोगे ना, ठीक है। तो इसलिए क्या है, यहाँ पर हमने प्लस ले रखा है, ठीक है। फिर वही मैं बात करता हूँ कंबाइंड करेक्शन की। तो कंबाइंड करेक्शन आप सिंपल आपका क्या करोगे, कंबाइंड करेक्शन की अगर मैं बात करूँगा, C equal to C C plus का सी आर, तो ये आप नेगेटिव का लोगे, ठीक है, और करेक्शन ड्यू टू refraction क्या लोगे, पॉजिटिव का लोगे, ठीक है। तो जब आप इसे सॉल्व करोगे तो क्या आएगा, कंबाइंड करेक्शन ये हमेशा किसमें आता है आपका, मीटर में, तो क्या होगा, माइनस का zero point zero six seven three D square. तो ये आप किसमें लोगे, हमेशा किलोमीटर में लोगे, ठीक है। अगर देखो, अगर कुछ आपको स्टाफ रीडिंग एच दे रखी होगी, ठीक है, तब आप करेक्टेड स्टाफ रीडिंग कैसे निकालोगे, बस सिंपल क्या करोगे, एच माइनस का zero point zero six seven three D square ये लगा दोगे तो करेक्टेड आपकी क्या आ जाएगी, स्टाफ रीडिंग आ जाएगी, ठीक है। तो कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए इसमें। तो आप ये formula कब यूज़ कर सकते हो, जब आपका डी क्या दे रखा हो इन किलोमीटर में, ठीक है, मीटर में नहीं। तो इस चीज़ का ध्यान रखना कि डी आपका किसमें होना चाहिए, किलोमीटर में। तो चलो इस वीडियो के लिए हम बस इतना ही रखते हैं, नेक्स्ट हम अगली क्लास में देखेंगे। तो अगर आपको ये सीरीज़ पसंद आ रही है तो आप प्लीज़ शेयर करिए, ठीक है, और सब्सक्राइब करिए। और हम जो डेरिवेशन होगी और कुछ न्यूमेरिकल होंगे वो हम कैसे करेंगे, बोर्ड पे करेंगे, ठीक है, जिससे आपको ज़्यादा कंसेप्चुअल क्लैरिटी आ जाएगी। तो इससे आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली है, आपको बहुत मज़ा आएगा हमारे साथ पढ़ने में। तो बस आप ऐसे ही लाइक करते रहिए, शेयर करिए एंड सब्सक्राइब करिए। Thank you.